दूध जहां कैल्शियम से भरपूर होता है, वहीं दूसरी तरफ हल्दी में एंटीबायोटिक होता है। दोनों ही आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी होते हैं। अक्सर बीमारी, दर्द या चोट लगने पर हमारी माँ या दादी नानी हमें हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हल्दी वाले दूध के एक नहीं अनेक फ़ायदे हैं। हल्दी अपने एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुणों के लिए जानी जाती है और दूध कैल्शियम का स्रोत होने के साथ ही शरीर और दिमाग के लिए अमृत के समान है। लेकिन जब दोनों के गुणों को मिला दिया जाए तो यह मेल आपके लिए और बेहतर साबित होता है। जानते हैं कैसे? रात को हल्दी वाला दूध मिलाकर पीने से बॉडी से विषैले टॉक्सिन बाहर निकल जाते हैं, जिससे आपका डाइजेशन सिस्टम सही रहता है और आप पेट की बीमारियों जैसे गैस, एसिडिटी, कब्ज आदि से छुटकारा मिलता है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका पेट रोजाना सुबह साफ हो तो हल्दी वाला दूध जरूर पिएं। खून में शुगर की मात्रा अधिक हो जाने पर भी हल्दी वाले दूध का सेवन ब्लड शुगर को कम करने में मदद करता है, लेकिन अत्यधिक सेवन शुगर को अत्यधिक कम कर सकता है, इस बात का ध्यान रखें। दूध में कैल्शियम होने के कारण यह हड्डियों को मजबूत बनाता है और हल्दी के गुणों के कारण रोग प्रतिरोधक क्षमता में वृद्धि होती है। इससे हड्डी संबंधित अन्य समस्याओं से छुटकारा मिलता है और ऑस्टियोपोरोसिस में भी कमी आती है। अगर किसी कारण से शरीर के बाहरी या अंदरूनी हिस्से में चोट लग जाए तो हल्दी वाला दूध उसे जल्द से जल्द ठीक करने में बेहद लाभदायक होता है, क्योंकि यह अपने एंटीबैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुणों के कारण बैक्टीरिया को पनपने नहीं देता। अक्सर सर्दी जुकाम या कफ होने पर हल्दी वाले दूध का सेवन अत्यधिक लाभकारी साबित होता है। इससे सर्दी जुकाम तो ठीक होता ही है, साथ ही गर्म दूध के सेवन से फेफड़ों में जमा हुआ कफ भी निकल जाता है। सर्दी के मौसम में इसका सेवन आपको स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। आज के समय में लोग जिस तरह से तनावग्रस्त हैं उसका विपरीत असर नींद पर दिखाई देता है, लेकिन अगर रात को सोने से पहले हल्दी के दूध का सेवन किया जाए तो इसमें मस्तिष्क में सेरोटोनिन का उत्पादन अधिक होता है और व्यक्तियों को काफ़ी अच्छी नींद भी आती है। ऐसे और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।